हेलो फ्रेंज, वेलकम टू माई चैनल, मैं आज एक और नई रेसिपी आप लोगों के साथ सेयर करने जा रहे हूँ, मुझे उम्मीद है आप सभी को ये रेसिपी बहुत पसंद आएगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना, आज हम दो तरह के सुप बनाएंगे, टि 250 ग्राम पालक, मिडियम साइज, दो टेमेटो, एक गाजर, एक मूली, एक प्याज, एक छोटा सा टुकड़ा, चुकंदर, चार से पाच कली लहसन, सारी सबजियों को अच्छी तरह से साफ करकर धो लेंगे, गाजर, मूली, चुकंदर और प्याज को छील कर छोटे-चोट पिसेज में काट लेंगे, कुकर में हाप लिटर पानी डाल कर सबजियों को डालेंगे, और एक सिटी लगाएंगे, अब इसे 10 से 15 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, ठंडा होने के बाद इसे मिक्सी में डाल कर फाइन पेस्ट बना लेंगे, पेस्ट त गैस अन कर लेंगे, इसे चलाते हुए दो-तीर मिनट के लिए बॉयल करेंगे, इससे सूप बिलकुल स्मूथ बनेगा, सूप हमारा बनकर कम्पलीट हो गया है, गैस आफ कर देंगे, अब इसमें हम छॉंक लगाएंगे, एक पैन गर्म करेंगे, उसमें हम डालेंगे एक बड लेंगे और गैस आफ कर देंगे, छॉंक को अब हम सूप में डाल देंगे, अब इसमें एड करेंगे वान स्पून नमक, लीड कवर कर देंगे, इससे सर्फ करनते वक्त, उपर से हम फ्रेस क्रीम या बटर और बलक पिपर पारडर डाल कर सर्फ करेंगे, अब हम बनाएंग टेमेटो सूप, टेमेटो सूप बनाने के लिए हम लेंगे चार टेमेटो, दो गाजर, एक प्याज, चार पंच का लिलहसन के और बहुत छोटा एक टुकड़ा चुकंदर का, इन सारी सबजियों को धो कर साफ कर लेंगे, और छोटे छोटे पिसेज में काट लेंगे, कटी 15 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे, ठंडा होने के बाद मिक्सी जार में डाल कर इसका फाइन पेश्ट बना लेंगे, पेश्ट बन कर तयार है, एक बड़े चलने से इसे चान लेंगे, अच्छे तरह से इसे चलाते हुए चान लेंगे, जिससे कि इसमें जो रफेज है वो अलग हो जाएगा और उसे हटा देंगे इसी तरह से हम सारे सूप को छान कर फ्रेस कर लेंगे गैस ओन कर लेंगे अब इसे चलाते हुए बॉयल करेंगे इसमें हम एड करेंगे एक चमच कॉन फ्लार या अरा रोट एक कटोरी में कॉन फ्लार डाल कर थोड़ा सा पानी मिलाएंगे और अच्छी तरह से चलाते हुए गोल बनाएंगे अब इसे सूप में डाल कर चलाते हुए सूप को बॉयल करेंगे सूप थीक भी हो जाएगा और इसका कलर भी चेंज होते जाएगा अब इसमें हम एड करेंगे वन स्पून सॉल्ट और वन स्पून शुगर शुगर इसलिए एड कर रहे हुँ कि यह टेमेटो शूप का खटापन को बैलेंस करता है अब शूप को हम चलाते हुए अच्छी तरह से 5-6 मिनट के लिए बॉयल करेंगे जिससे की इसका कलर चेंज हो कर बिलकुल रेड हो जाएगा और इसका टेक्स्चर भी सांदार आएगा हमें इसमें न टेमेटो सॉस मिक्स करने की जरूरत है ना किसी तरह की कलर हाँ एक बात जरूर याद रखिए इसमें चुकंदर बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे हम सूप बॉयल हो रहा है इसका कलर भी दिरे-दिरे चेंज हो रहा है अब ये कंप्लीट हो गया है हम गैस आफ कर देंगे अब इसमें हम चौंक लगाएंगे चौंक लगाने के लिए एक पैन में हम एक बड़ी चमच घी गर्म करेंगे अब उसमें डालेंगे वान स्पुन जीरा और बारी कटी हुई तीन चार कली लहसन की अच्छी तरह से उसे चलाते हुए गैस आफ कर देंगे अब इस चौंक को हम शूप में डाल देंगे इसे सर्फ करते वक्त हम उपर्शे डालेंगे फ्रेस क्रीम या बटर और ब्लैक पिपर पाउडर तो लीजिए हमारा दोनों तरह का सूप बन कर तयार है आप सब लोग बहुतों बार पहले से सूप बनाए होंगे पर इस बार मेरे बताई हुए प्रोसेस से एक पर बना कर देखिए जरूर इसी तरह की टेश्टी एंड हेल्दी रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्यू फर वाचिंग भाई भाई फिर मिलते हैं एक और ने इस पीके साथ